तुम इस चैनल पे हो तो पक्का SUPERHERO MOVIES को पसंद करते हो। और मैं बता दूं कि इस जॉनरा की जो हिस्ट्री है वो बहुत ही बड़ी है। भले ही आज सुपर हीरो सिनेमा जो है वो एक ग्लोबल फिनोमेना बन चुका है, लेकिन एक टाइम था जब इस जॉनरा का मजाक उड़ाया जाता था। एक एरा तो ये भी आया जब SUPERHERO MOVIES को कॉमेडी मूवीज समझा जाता था। बेसिकली ये कैटेगरी सिनेमा में कई ट्रांसफॉर्मेशन से गुजरी है और आज हम लोग इसी सुपर हीरो सिनेमा की पूरी Cinematic History जानेंगे।
You have awakened her.
Fun isn't something one considers when balancing the universe. But this does put a smile on my face.
The atmosphere is suddenly so tense.
Yeah. Yeah.
Can you feel it at home, kids?
Yeah, yeah, yeah. Gone on you with the pick and roll. Young the flame here, sicko mode.
Not quite my tempo.
All right, sorry, my bad.
ये कहना कि सुपर हीरो स्टोरीज का आइडिया वर्ल्ड के कई गॉड्स की स्टोरीज से इंस्पिरेशन लेता है तो इसमें कोई गलत बात नहीं है। लेकिन जो सुपर हीरो का फॉर्म हम ऑन स्क्रीन देखते हैं उस सुपर हीरो का आइडिया एक फिक्शन के फॉर्म में ओरिजिनेट हुआ रॉबिन हुड के कैरेक्टर के साथ। एक ऐसा कैरेक्टर जो करप्ट अमीरों को लूटता है और गरीबों में दान दे देता है। और फॉर ऑब्वियस रीजन इस कैरेक्टर से सब रिलेट कर पाएं, ये थ्रू आउट द वर्ल्ड कई फोकलोर्स में पॉपुलर हो गया, लेकिन सिनेमा में इसे इंट्रोड्यूस किया गया 1908 की silent movie Robin Hood and his merry men में। यहाँ से एक विजिलेंटी जैसे कैरेक्टर का फॉर्मेशन हो गया जिसके पास सुपर पावर्स तो नहीं थे लेकिन लोगों की मदद करने का जज्बा था। अब वो मदद लीगल वे में करे या इलीगल वे में। लेटर इसी कॉन्सेप्ट का यूज करके one of the most popular character Zorro को बनाया गया, एक और मास्क्ड विजिलेंटी। इनिशियली इस कैरेक्टर को एक नोवेल में इंट्रोड्यूस किया गया था, लेकिन 1920 में द मार्क ऑफ जोरो के साथ इस कैरेक्टर की सिनेमैटिक एंट्री हुई। देखो, रॉबिन हुड और जोरो का विजिलेंटी टाइप के सुपर हीरोज पर बहुत ही बड़ा इंपैक्ट है, स्पेशली इसलिए क्योंकि इन्हीं दोनों सुपर हीरोज से इंस्पिरेशन लेकर बैटमैन का क्रिएशन हुआ है। एक ऐसा विजिलेंटी हीरो जो रॉबिन हुड के जैसे हुड और केप का यूज करता है और जोरो के जैसे अपना आधा चेहरा छुपाता है। तो हाँ, नो डाउट इन मूवीज ने फ्यूचर के SUPERHERO MOVIES के लिए एक बेस बना दिया। पर अभी टाइम था ऐसे सुपर हीरोज का जिनके पास सुपर पावर्स भी हो और वो मोरली करेक्ट भी रहें, क्योंकि ऑब्वियसली विजिलेंटी जो होते हैं उनका एक्शन मोस्ट केसेस में मोरली करेक्ट नहीं होता है। और इसीलिए 1941 में one of the earliest super hero series I, the adventure of Captain Marvel. देखो, ये कैरेक्टर कोई और नहीं बल्कि डीसी का शज़ैम है, लेकिन उस टाइम पे इसका नाम कैप्टन मार्वल था। बाद में कॉपीराइट रीजंस के चलते इसका नाम चेंज किया गया। इसके बाद 1948 में most popular super hero Superman की भी एक सीरीज आई। ये टाइम आ गया था लार्जर देन लाइफ टाइप के सुपर हीरोज का, क्योंकि लोग अब रियलिटी से एस्केप करना चाहते थे। इन मूवीज ने ही दोनों तरह के फ्यूचर सुपर हीरो प्रोजेक्ट्स को सेटअप कर दिया था, जहां एक तरफ रॉबिन हुड और जोरो के साथ ग्राउंडेड स्टोरीज थी, वहीं कैप्टन मार्वल और सुपरमैन के साथ लार्जर देन लाइफ वाले कैरेक्टर्स थे। फिर टाइम आया सिक्सटीज का।
इस टाइम पे लाइट हार्टेड मूवीज ज्यादा वर्क कर रही थी और इसका डायरेक्ट इंपैक्ट सुपर हीरोज पर भी हुआ, जहां एक बहुत ही लाइट हार्टेड और ह्यूमरस टोन के साथ हमने 1966 में एडम वेस्ट के बैटमैन को देखा। ये बहुत कैंपी टाइप की मूवी थी। अभी के स्टैंडर्ड से बैटमैन को ऐसे देखने पर एक क्रिंज वाली फीलिंग भी आएगी। ये मूवी बनने का रीजन ये था कि भाई इसका एग्जैक्ट एक टीवी शो था जो कि काफी ज्यादा सक्सेसफुल था, लेकिन मूवी के फॉर्मेट में लोगों ने इसे थिएटर जाकर देखा ही नहीं। लेकिन हाँ, लेटर मेकर्स ने इसको वीएचएस पे रिलीज किया और एज एक्सपेक्टेड टीवी के ऑडियंस ने इसे एंजॉय किया। लेकिन थिएटर फेलियर के चलते ऐसा बैटमैन हमें फिर से ऑन स्क्रीन देखने को नहीं मिला। बैटमैन का ऐसा ट्रीटमेंट फैंस को, स्पेशली कॉमिक बुक फैंस को बिल्कुल भी पसंद नहीं आया। हाँ, इंडिया में सुपर हीरो का क्रेज स्लोली उस टाइम पर बढ़ रहा था और इवन उस टाइम भी लोग किसी को जाने या ना जाने, सुपरमैन को यहाँ भी सब जानने लगे थे। 1960 में unofficially the return of mister Superman नाम की एक बॉलीवुड मूवी भी बनी, बट फॉर ऑब्वियस रीजन ये सक्सेसफुल नहीं हो पाई। फिर आया 1970s और 80s का टाइम, जब सुपर हीरो सिनेमा सीरियस और बिग बजट प्रोडक्शन की तरफ बढ़ने लगी आइकॉनिक कैरेक्टर्स के साथ। और 1978 में one of the most famous Superman की मूवी आई, जिसमें लीड रोल प्ले किया क्रिस्टोफर रीव ने। ये मूवी कह सकते हो आज तक बेंचमार्क है सुपरमैन मूवीज के लिए कि आखिर इस कैरेक्टर को प्रेजेंट कैसे करना चाहिए, एक्टर का लुक और फिजिक कैसा होना चाहिए। आज भी अगर सुपरमैन की कास्टिंग होती है तो सबसे पहले कोई भी एक्टर क्रिस्टोफर रीव का ही सुपरमैन लुक ट्राई करता है। और I guess आपने नोटिस किया ही होगा कि हेनरी कैविल से लेकर डेविड कॉरेंस्वेट सब में क्रिस्टोफर रीव की झलक दिखती है। ये मूवी इंस्टेंट कल्ट क्लासिक बनी और इसके टोटल चार पार्ट्स फ्यूचर में रिलीज किए गए। और ऑब्वियसली सुपरमैन के सक्सेस के बाद बैटमैन पर प्रोड्यूसर्स का भरोसा वापस आया। स्पेशली एडम वेस्ट के बैटमैन के फेलियर से सारे प्रोड्यूसर्स डरे हुए थे। 1989 में माइकल कीटन की बैटमैन आई। इंटरेस्टिंग बात यह है कि यार एडम वेस्ट ने जो बैटमैन के कैरेक्टर पे एक नेगेटिव इंपैक्ट छोड़ा था, उससे कॉमिक बुक फैंस बिल्कुल खुश नहीं हुए थे। और इस मूवी से पहले तक माइकल कीटन एक कॉमेडियन थे, वो जॉली टाइप के रोल्स प्ले करते थे और जैसे ही उनको बैटमैन के रोल में कास्ट किया गया, फैंस को लगा कि एक बार फिर से बैटमैन के साथ कॉमेडी होने वाली है। बेसिकली बहुत ज्यादा बैकलैश मिला। वार्नर ब्रदर्स को अराउंड सत्तर हजार लेटर्स फैंस ने भेजे कि किसी और को एज बैटमैन कास्ट किया जाए, लेकिन अल्टीमेटली जब मूवी रिलीज हुई फैंस शॉक थे। वो बैटमैन के इस डार्क ग्रिटी पोर्ट्रेयल से बहुत ज्यादा खुश थे और उस टाइम पर माइकल कीटन को बेस्ट बैटमैन बोला जाने लगा। वैसे मूवी देखने से पहले कास्टिंग देखकर हेट करने का ट्रेंड यहीं से शुरू हुआ था और आज तक ये चलता आ रहा है, स्पेशली डीसी के मूवीज के लिए। इस टाइम के अराउंड सुपर हीरो के कैरेक्टर वर्ल्ड सिनेमा पर भी अपना इंपैक्ट क्रिएट करने लगे थे। 1987 में हम लोग अगेन सुपरमैन के कैरेक्टर को अनऑफिशियली उठाते हैं और क्रिस्टोफर रीव वाले सुपरमैन का अनऑफिशियल रीमेक कर देते हैं। इवन 1988 में सुपरमैन का ऐसा इम्पैक्ट था यहाँ कि गोविंदा खुद सुपरमैन बनकर डांस कर रहा था स्पाइडर वुमन के साथ। हमारा अपना ही अलग मल्टीवर्स यहाँ चालू था। और ऐसा नहीं है कि बस इंडिया में ऐसा हो रहा था, through out the world Superman एक ऐसा कैरेक्टर बन गया था कि सब अपने वर्जन्स निकालने लगे थे। 1990s में कह सकते हो कि सुपरमैन और स्टार वॉर्स से एक मेजर इंस्पिरेशन लेकर और उसमें अपना इंडियन टच देकर 90s किड को सुपरमैन मिला। लव दिस कैरेक्टर और hate this character, but as a 90s kid Shaktimaan is pure nostalgia. मेरे लिए ये कैरेक्टर एक अलग इंपॉर्टेंस रखता है। और हाँ, इंडियन सिनेमा में भी सुपर हीरो की बात इस कैरेक्टर को मेंशन किए बिना हो ही नहीं सकती। नाइन्टीज़ में ऐसा शो लाना उस टाइम पे बोल्ड मूव था, भले ही आज मुकेश खन्ना जी का बिहेवियर जैसा भी हो।
अरे साहब या तो मैं बोलूं या आप बोलेंगे। रुक जाओ, क्यों बोलते हैं आप लोग? ओए कौन बोल रहे हैं वहां पर? यार आप लोग, आप लोग कितने भी सीनियर हो, जस्ट कीप क्वाइट।
हाँ, नाइन्टीज़ में ये जॉनरा थोड़ा अलग टर्न भी लेता है, जहां कई film directors super hero characters को अलग-अलग जॉनरा में पुश करने लगे। सुपर हीरो सिनेमा 1990s में इवॉल्व होता रहा और दो जॉनरास का यहाँ मर्जर होने लगा, जैसे कि 1990 की डार्कमैन, सैम रैमी की ओरिजिनल सुपर हीरो क्रिएशन ने हॉरर और रिवेंज को सुपर हीरो जॉनरा में मिक्स किया। 1994 की द क्रो, एक ट्रेजिक और गॉथिक रिवेंज स्टोरी जो कल्ट क्लासिक बन गई। इसने सुपर हीरो स्टोरी टेलिंग को डार्कर और अडल्ट टेरिटरी में पुश किया। 1998 की ब्लेड ने एक अलग ही वाइब सेट कर दी, जहां हॉरर एलिमेंट्स भी थे, आर रेटेड एक्शन और डायलॉग्स भी। 1999 की मिस्ट्री मैन, एक क्वर्की और comedic take on this genre. इस फिल्म ने सीरियस टोन से दूर रहकर सटायर को एम्ब्रेस किया। इसके बाद अपना टाइम आया, मतलब 2000s का। अर्ली 2000s में सुपर हीरो सिनेमा का मॉडर्न कमबैक देखा गया, जब फिल्म्स ने modern day super hero blockbusters का फाउंडेशन बनाना शुरू किया। आई गेस यहीं से most of you super hero genre से इंट्रोड्यूस हुए होंगे, जहां एक्समैन और स्पाइडरमैन ने अर्ली 2000s को लीड किया। यहां big budget, big actors, big production, grand visual effects, वो सब कुछ था जो आज तक फॉलो होता है। Basically modern successful super hero movie का टेम्पलेट इन्हीं मूवीज ने सेट किया है। हाँ, एक अलग टेक लेते हुए अनब्रेकेबल जैसी more realistic super hero movies भी आई, जहां एक ग्रैंड स्केल की जगह ग्राउंडेड पर्सपेक्टिव यूज किया गया, हीरोइज्म को ग्लोरीफाई करने की जगह उसके साइकोलॉजिकल एस्पेक्ट्स पे फोकस किया गया। साथ ही 2004 में आई नरक पुत्र, जिन्होंने हिंदी डब में नहीं देखी उनके लिए बता दूं कि मैं यहाँ हेल बॉय की बात कर रहा हूँ। हेल बॉय के साथ सुपर नेचुरल एलिमेंट्स का भी यहाँ एक्सपेरिमेंट किया गया। इसी सुपर नेचुरल एलिमेंट को ऐड करते हुए कियानू रीव्स की डीसी कॉमिक्स पे बेस्ड कॉन्स्टेंटीन भी कई फैंस ने एंजॉय की। और इस ग्लोबल सक्सेस के साथ कोई मिल गया और क्रिश जैसे इंडियन सुपर हीरो मूवी यहाँ धमाल मचाने लगे। इंडिया में क्रिश के साथ SUPERHERO MOVIES की शुरुआत हुई एंड इस मूवी को ये लोग खुद टॉप नहीं कर पाए। हाँ, 2008 के अराउंड द्रोना से भी एक नए सुपर हीरो का ट्राई किया गया विच फेल्ड। रावण के साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ, जहां विजुअल्स को वहां अप्रिशिएट तो किया गया But story telling plot audience को नहीं जमी and ultimately Krrish one and only survivor बचा, जिसका डिमांड लोग आज तक कर रहे हैं। हाँ, भावेश जोशी जैसे मूवी से कुछ फिल्म मेकर्स ने एक अलग अप्रोच लिया, बट इंडियन मूवीज में नॉर्मल एक्टर्स के ही लार्जर देन लाइफ पोर्ट्रेयल के चलते सुपर हीरो प्रोजेक्ट यहाँ सक्सेसफुल नहीं हो पाई। भाई जब आम इंसान ही यहाँ सुपर हीरो जैसे एक्शन सीक्वेंस कर रहा है तो एक सुपर हीरो का जो गैप होता है सिनेमा में, वो गैप इंडियन फिल्म इंडस्ट्री में ऑलरेडी फुलफिल्ड है, तो सुपर हीरो बनेंगे ही कैसे। वहीं दूसरी तरफ वर्ल्ड सिनेमा में 2008 के बाद से सुपर हीरो जॉनरा में शेयर्ड यूनिवर्स मतलब सिनेमैटिक यूनिवर्स का क्रेज स्टार्ट हो गया। आयरन मैन एमसीयू की फर्स्ट मूवी बनी जिसने सिनेमैटिक यूनिवर्स को सेटअप किया और ये इतनी सक्सेसफुल हुई कि किसी ने एक्सपेक्ट ही नहीं किया था। जो सुपर हीरो जॉनरा एक टाइम पे मजाक में लिया जाता था, प्रोड्यूसर्स के लिए घाटा माना जाता था, वो इतनी बड़ी फैंडम क्रिएट कर पाएगी कोई मानने को तैयार ही नहीं था। बेसिकली एमसीयू ने सुपर हीरोज को एक्सपीरियंस करने का तरीका ही बदल दिया, जहां आयरन मैन के साथ शुरुआत हुई और 2012 के अवेंजर्स के साथ मेजर क्रॉसओवर इवेंट्स मिलने लगे। हाँ, इसी टाइम के अराउंड क्रिस्टोफर नोलन जैसे डायरेक्टर ने रियलिस्टिक अप्रोच रखते हुए हमें डार्क नाइट ट्रिलॉजी दी, one of the best super hero trilogy ever made. But अब टाइम था सिनेमैटिक यूनिवर्स का, जहां मार्वल और डीसी इस जॉनरा में दो बड़े नाम बन गए। लेकिन सिनेमैटिक यूनिवर्स को अगर साइड में रख दे तो 2010 के बाद से कई फिल्म मेकर्स इस जॉनरा में एक्सपेरिमेंट करने लगे। सुपर हीरो सिनेमा पूरी तरह से एक ग्लोबल फिनोमेना बन चुकी थी, जिसमें डाइवर्स कल्चर्स का कंट्रीब्यूशन था। कुछ इंपॉर्टेंट और कुछ हट के मूवीज जो कि इस दौरान आई, जैसे कि किक एस, एक सटारिकल और realistic take super hero culture पर। किक एस ने एक टीनेजर की कहानी दिखाई जो रियल लाइफ में सुपर हीरो बनने की कोशिश करता है बिना किसी सुपर पावर्स के। 2012 की क्रॉनिकल एक फाउंड फुटेज फिल्म जो कि टीनेजर के पावर्स डेवलप करने पर फोकस करती है। क्रॉनिकल्स ने रियलिस्टिक और रिलेटेबल कॉन्टेक्स्ट में पावर्स का साइकोलॉजिकल इंपैक्ट एक्सप्लोर किया। 2017 की लोगन, ये एक सुपर हीरो मूवी में अलग बेंचमार्क थी। हालांकि ये एक्समैन की यूनिवर्स में ही है, बट इसका डायरेक्शन बिल्कुल सोलो मूवी के अप्रोच में किया गया था। ये वुल्वरीन के फाइनल चैप्टर पे एक आर रेटेड टेक था। लोगन ने सुपर हीरो स्टोरी को वेस्टर्न कॉबॉय स्टाइल के साथ ब्लेंड किया, मैच्योर नैरेटिव ऑफर किया, जिससे कि इस जॉनरा की जो एक्सपेक्टेशंस है वो नेक्स्ट लेवल पे पहुंच जाती है। 2019 में द बॉयज नाम की भी सीरीज को रिलीज किया गया, जो कि सुपर हीरो पे एक बहुत ही अनएक्सपेक्टेड टेक लेती है एंड अडल्ट ऑडियंस को बहुत ही ज्यादा टारगेट करती है। ओवरऑल जिस आइडिया के साथ सुपर हीरो जॉनरा की शुरुआत हुई थी वो ओरिजिनल आइडिया अभी भी है, लेकिन इसके अराउंड कई तरह के एक्सपेरिमेंट किए जा चुके हैं। ऐसा जॉनरा जो सिर्फ पहले बच्चों को टारगेट करता था, अब कई अडल्ट मूवीज के साथ हर एज ग्रुप को टारगेट कर रहा है और ये जॉनरा अब डिफरेंट जॉनरास के साथ कंबाइन हो चुका है, ट्रांसफॉर्म हो चुका है। ये थी SUPERHERO MOVIES की पूरी Cinematic History. आई होप आपने एंजॉय किया होगा। मुझे तो बनाने में ये वीडियो बड़ा मजा आया, बहुत मेहनत लगी, तो लाइक करना, शेयर करना एंड न्यू हो तो सब्सक्राइब करना। The Dark Knight best superhero movie क्यों है ये जानने के लिए ऊपर वाली वीडियो देखें।
एंड इंसेप्शन जैसे और भी कई मूवीज के बारे में जानने के लिए नीचे वाली। मैं जल्दी और नए वीडियो लेकर आऊंगा। Till then be desi be nerd.